कि आज पढ़ने जाएं वृलेशन को कि एक अबजयक्ट का दूसरे बजयक्थ के साथ रिलेशन के तो जासे एक एक इस बीज़ के साथ है है 1, 2, 3, और कोई सेट है हमारे पास, B, 4, 5, 6, हमने इससे पहले सैक्स पढ़ा, सैक्स के बाद आप आप है, और पेर पढ़ा, तो और पेर से चले गए हम, क्योंकि कम से कम दो अब्जेक्ट तो चाहिए जाहिए, ये रिलेशन बनाना के लिए, दो अब्जेक्ट तो चाहिए जाहिए, इसके पेर सी जलेंगे हम, और पेर से स्टुड़ी करना शुनू करेंगे हम, तो अगर हम यहां से देखें कि 1 का 4 के साथ रिलेशन हो सकता है, 1 का 5 के साथ रिलेशन हो सकता है, 1 का 6 के साथ रिलेशन हो सकता है, 2 का 4 के साथ रिलेशन हो सकता है और तू का सिक्स के साथ रिलेशन हो सकता है इसी परकार ठीका फूर के साथ रिलेशन और ठीका फाइब के साथ रिलेशन हो सकता है और इसी परकार ठीका सिक्स के साथ रिलेशन हो सकता है तो यह एक रिलेशन शोर कर रहा है तो रिलेशन कहां से मिलेगा हमारी रिलेश एलिमेंट्स ऑफ सेट ए टू दी एलिमेंट्स ऑफ सेट किसके बीच मैं रलेशन बनाने की हम कोशिश कर रहे हैं सेट यह एलिमेंट्स सेट एलिमेंट्स सों टी त्रसाओ वनवां 1516 चिक्षिक पिर इसी तरह वन अब टो फोर टो फाइफ टो सिक्स त्रीफोर ट्रीफाइफ सिक्स तो जो हमने बनाया क्या है क्या यह क्या है श्वर काटिसर प्रण है यह तो कार्टिजन प्रटक्ट है इतने भी maximum possible pairs है उत्रे ही relations बना सकता है यह तो था कि relation किसके बीच में किसके बीच में relation तो यह था relation of the elements of set A to the elements of set B कि set A के elements का set B के elements के साथ relation बनता है अब बात आते हैं कि relation क्या बनता है क्या relation बनता है छोटा बड़ा क्या है number system है तो छोटा बड़ा क्या हो सकता है तो अब हम number system के बीच रिष्टदारी रोंगना शुरू करती है तो यह था Cartesian product इसको हम बोलने है relation from the elements of set A to the elements of set B the relations, read as, read as, relations from the elements of set A to the elements of set B एसे हम इसको, read करते है relations from the elements of set A to the elements of set B आपन कोई relation रेते हैं, x-y such that x is less than equal to y for all x belongs to element of a, set A का element होगा, x जिमें किसका element होगा, set A का, और y be the element of set B relation बनेगा, तो x जो है छोटा है y से, तो क्या बनेगा, 1, 4, फिर 1, 5, 1, 6, 2, 4, 2 भी छोटा है, 4 से, ये x बोलते हैं हम, first element को हम generally x बोलते हैं और second element को हम y express कर रहे होगा, यनि कि what is x, x represents the elements of set A and y represents the elements of set B तो इस परकार, 2 is also less than 4, x is less than y 2 is less than 6, 3 is less than 4, 3 is less than 5, 3 is less than 6, वही जो Cartesian product था, उसी Cartesian product को अब हमने एक relation की form में लिख दिया, अब हमने इसको study किया, बाइचास हम, हमने जो एक relation defined किया, x is less than y, वही relation, उस relation में सभी के सभी elements include होगे हैं, लेकिन इसका मतलब यह नहीं है, कि relation जो है Cartesian product और relation जो है, इसका मतलब यह नहीं है, एक और relation define करते हैं, r2, xy, such that, कुछ और relation define करते हैं, कि y जो है, x से 3 बड़ा है, इस तरह को कोई relation होती है, y is equal to x plus 3, for all, x जो है, a का element होगा, और y जो है, b का element होगा, y जो है, x से भी 3 बड़ा होगा, 1, 4, 2, 5, 3, 6, बस और इसमें आने सकते हैं, यह बना, अब लग रहा है कि relation है, कुछ और चीज है, यहां पर तो relation जब हमने बनाया, तो हमें क्या लगा कि यह तो Cartesian product की तरह ही सेम चीज है, लेकिन नहीं ऐसा नहीं है, relation है, कुछ और चीज है, यह, हां यह इसके ही elements है, जैसे 1, 4 है इसमें, 2, 5 है इसमें और 3, 6 है इसमें, तो एक अलग relation define हुआ है, चलो इस तरह ही एक और relation लेते हैं, R3, XY, such that, Y, जो है, X plus 4 है, for all, X belongs to A, Y belongs to B, पहला जो element होगा, वो set A से होगा, और दूसरा जो element होगा, वो set B से होगा, तो relation क्या हमारे पास, R3, हम 1 भरते हैं, तो 5, 2 भरते हैं, तो 6, 3 भरते हैं, तो 7, 7, 7 इसके अंदर आएगा नहीं, क्योंकि Y is not an element of, 7 is not an element of set B, तो यही आएगे हैं, एक और relation लेते हैं, R4, X, Y such that Y is less than Y is less than X for all X belongs to A and Y belongs to X X is greater than Y, नहीं है, यहां भी नहीं है, यहां भी नहीं है, कहीं भी X जो है, greater नहीं है Y से, तो यह relation क्या हमने हमारे पास, this is equal to 5, कोई भी elements इसमें नहीं आ रहे हैं, तो हमने चार किसम के relations define किये हैं, जो first जो relation था, वो Cartesian product के बिल्कुल equal ही था, और दूसरा जो relation था, उसमें जो कुछ elements थे, वो भी इसमें से ही कुछ, Cartesian product मैं से ही elements थे, और जो R3 को हमने एक और relation दिया, such that Y is equal to X plus 4, और R2 में हमने क्या लिया था, Y is equal to X plus 3, और यहां हमने लिया था, R1 में, कि Y is greater than X, जब हमने Y is greater than X किया, लिया, तो सभी के सभी elements इसमें आगे, और जब हमने दूसरा relation लिया, when Y is equal to X plus 3, तो इन सभी 9 elements मैंसे यहां पर तीन ही elements आए, और जब R3 हमने देखा, तो हमने एक relation define किया, कि R3 is the relation such that Y is equal to X plus 4, तो उसमें दो ही elements आए, और यह जो elements है, यह कहां से है, यह भी Cartesian product मैंसे ही है, लेकिन सभी के सभी elements नहीं है, और R4 भी हमने एक ऐसा relation लिया, such that X is greater than Y, यहां पर कहीं भी जो X है, वो Y से बड़ा, कहीं भी नहीं है, इसलिए, this is this relation, no any element in this relation, this is equal to 5, तो कुल मिला के हमने अगर देखा, तो यहां पर यह देखा, कि जो relation है, वो subset होता है, Cartesian product, यह यह इसमें, हलांकि इसमें, सभी के सभी elements आगे हैं, इस Cartesian product के, सभी के सभी elements हैं इसमें, लेकिन आपको पता है, कि whole set is also a subset of itself, itself, set is also a subset of itself, और यह भी क्या है, subset है, यह भी subset है, क्योंकि all the elements of R3 contain in A x B, यह भी subset है, क्योंकि R1 is a subset of A x B, R2 is a subset of A x B and R3 is a subset of A x B and R4 is a subset of A x B. तो यह भी देखा है, relation number 4, 5, 5 is a subset of every set, 5 is a subset of set itself, किसी का भी कहा सकते हैं, तो relation बन क्या रहा है, हमने चाह किसमें की different relations define किये, समसे पने हमने define किया, कि let R1 be the relation, from a set A to set B, that is y is greater than x, y is greater than, और जगा y जो x से पड़ा है, और इसमें सभी के सभी elements आगे, और दूसरा हमने relation define किया, कि y is equal to x plus 3, y, तो इसमें तीन elements आए, और वो element पूरे इसी में से ही है, और यहां हमने define किया, कि y is equal to x plus 4, दो elements से यहां के आए, और जो elements है, वो यहीं से ही है, और R4 is equal to 5, I'm pretty set, this is also a subset of A cross B, तो relation को बना के, क्या निकल रहा है, relation is a subset of A cross B, इसकी definition बनी, a relation R from set A, a relation R from set A to set B, relation R from non-empty set, कौंसर, non-empty set A to non-empty set B, इजे सब सेट of Cartesian product A cross B, क्या होता है, A cross B के subset है, यह सबी, जो A cross B के subset, relation क्या होता है, A cross B के subset, ठीके, the subset derived by, subset कहां से निकलता है, subset derived by describing a relationship between first element and second element, जो order pair है, order pair का जो first element और second element है, उनके बीच में यह relationship होता है, उनके बीच में relationship होता है, relationship between first element and second element, first element और second element के बीच में relationship बताता है, कि ऐसकी इस तरह relation है, इनके बीच में, कि first element is less than second element, यानिकि X is less than Y, यह relation है, और इन में का separation, इन में relation है, कि Y, Y mean second element, Y is equal to X plus 3, Y is equal to X plus 3, यानिकि X से 3 बड़ा है, दो और 3 पांच, 3 और 3 छे, एक और 3 चाट, first element, यानिकि Y is equal to X plus 4, तो X कितना बढ़ते हैं, और 1 बढ़ते हैं, तो यह 4 बढ़ा है, 1 और 4, 5, 2 और 4, 6, तो इस तरह यह, अब इन सब के बीच में relation define करता है, image, image क्या है, जैसे यहाँ पर image किसको बोलते हैं, second element जो है, image होता है, first element, second element, image क्या होता है, second element, is image, of first element, in each order pair, in each order pair, in each order pair, second element is image, of first element, in each order, element क्या होता है, जैसे यहाँ पर, क्या बोल सक्ते हैं, कि 5, 5 is image, image of 1, और यहाँ पर, 6, 6 is image of 2, in R3, in relation, in relation R3, or in R2, in R2, 1, in R2, 4, यहाँ, 4 is image, of 1, and 5 is image of 2, and 6 is image of, 6 is image of 3, तो किसी भी relation को ले लो, यहाँ से, जो second element होता है, that second element is image of first element, separately, separately, image होते हैं, तो फिर first element को क्या बोलते हैं, first element को क्या बोलते हैं, first element is pre-image, of second element, 5 is image of 1, 5 is image of 1, means 1 is pre-image of 5, 1 is pre-image of 5, 2 is pre-image of 6, यहाँ पर, 4 is image of 1, तो 1 is pre-image of 4, 1 is pre-image of 4, यहाँ पर, 2 is pre-image of 5, और यहाँ पर 3 is pre-image of 6, 3 is pre-image of 6, यहाँ देखो, कोई भी देखो, इसको बोलते हैं, pre-image, 1 is pre-image of 5, 2 is pre-image of 6, 1 is pre-image of 4, 2 is pre-image of 5, 3 is pre-image of 6, 1 is image, sorry, 4 is image of 1, 5 is image of 1, 6 is image of 1, इसको बोलते हैं आपर, 2 is pre-image of 4, 2 is pre-image of 5, 1st element is pre-image of 2nd element, 1st element is pre-image of 2nd element, इसको बोलते हैं, इस्टड़ी किया, image और pre-image, जैसे अगर हम इसको समझने के लिए, ऐसे भी हम इसको mention कर सकते हैं, जैसे दो, क्यों होते हैं, पती-पत्म, तो अगर पती-पत्मी होते हैं, तो इसमें, यह क्या होती है, image, यह image होती है, किसकी पती, यह इसकी image होती है, यह पती की image होती है, और यह क्या होती है, यह होती है, pre-image, यह इसकी पत्मी होती है, पत्मी होती है, image, पत्मी की और pre-image होती है, होता है कि में प्री इमेड़ किसका अनी तो इस तरह भी इसको देख सकते हैं और यहां पर जो साइड है दसे हम वाले फाइंड तो यह है करें डिने अर्डिस को हमार करें करें प्री इमेज ऐसे लिया रख सकते हैं उसके बाद उसके बाद आता है दूमेन दूमेन इन आर रिलेशन सेट ओफ और फिस्ट एलिट of all order pair Set of all first element Set of all first element of order pair Set of all first element जैसे R1 की बात करें, तो first element का set, one, two, और three, one, two, three, first elements का set अब रहा देगा, और R2 में, R2 में domain क्या होगी, set of all first elements, one, two, three, R3 में domain क्या होगी, one, two, R3 में domain क्या होगी, set of all first elements, that is one, all, two, और R4 में domain क्या होगी, five, R2 में domain क्या होगी, set of all second elements, of all set of all second elements, of all order pairs, इसको बोलता है हूँ, range, तो range of R1, range of R1 क्या है, four, five, six, और R2 में range क्या होगी, four, five, six, five, six, और relation R3 में range क्या होगी, five, six, और relation R4 में range क्या होगी, that is five, क्यों जी range, range क्या होगी है, set of all second elements, set of all second elements, of all order pairs, जित्रे की order pairs relation में बने हैं, उनके सभी के सभी जो second elements हैं, उनको हम range भूलते हैं, फिर क्या है, code में, code में क्या होगी होगी, entire set, entire second set is code में, entire second set is code में, पूरा set, second set होता है, वो क्या होता है, जैसे हमने इस कार्टिस प्रक्ट को बनाने के लिए, कौन-कौन से set लिये थे, हमने लिये थे, one, two, three, और second set के आख आख पास, four, five, और six, लेकिन जो range जब हमने देखी, तो range भी तो second set के ही elements होते हैं, लेकिन हो किसके होते हैं, order pairs के, जो relation के अंदर, जो order pairs बने, उसके elements होते हैं, जबकि, वो domain में, order pairs के second set नहीं होते हैं, वो जिससे वो order pair बना, वो पूरा का पूरा set लिए आपका four domain होता है, तो जैसे, आर three में, आर three में second set में कौन से ही elements है, five, six, आर one में पूरे की पूरे आगे, three, four, कौर one, पूरे कूरे, four, five, six, और R two में भी, four, five, six, और R three में नहीं आए पूरे, five और six आए, R three में five और six आए, तो complete जो set होता है, उसको हम co domain होते हैं, second set, whole set, second set है, और इससे हमें क्या निकल के आ रहा है, कि co domain, या range, range भी तो second set ही होता है, बट range में जो elements होते हैं, कि वो order pairs के ही आते हैं, तो इसका मतलब, range कीजे, range is subset of code ways, तो हमने जिस पिकार देखा हम, तीन तरीकों से relation को represent कर सकते हैं, पहला आपके पास set filter form, यह आपकी set filter form है, जैसे जो R one जो आपने relation बनाया, वो है, x, y such that x is less than y, और all x belongs to a and y belongs to b, r3 की set filter form थी, और इसकी फिर आपने क्या बनाया, roast form जो यह है, और R two की set filter form क्या थी, की x, y such that x, such that y is equal to x plus 3, for all x belongs to a and y belongs to b, r3 की जो set filter form थी, वो क्या थी, y is equal to x plus 4, for all x belongs to a, y belongs to b, और इस तरह R four की set filter form थी, वो क्या थी, x, y such that x is greater than y for all x belongs to a and y belongs to b, तो यह आपकी क्या थी, set filter form थी और यह है आपकी roast form, यह आपकी roast form है, और इसके अलावा relations की एक और form भी होती है, उसको बोलते हैं arrow representation, उसको हम बोलते हैं, तो arrow representation, तो arrow representation में जैसे हम first set को represent करें, तो यह relation from set, relation from non-empty set A to non-empty set B, that is first set में element है, 1, 2, 3, और 4, 5, 6, तो हम इसके बीच में एक relation define करते हैं, i. तो टूद एक हुरह हाल कैसाथ, वन नहा हुरह फाइन के साथ, तूच वह प्रसफी के साथ, टूट का फॉर के साथ, प्रसफी का फाय्ट आट these six के साथ तो इस तरह का विश्टी बनता है from set A to set B और set of all first elements, set of all first elements, तो इसको हम domain होते हैं और इसको हम क्या होते हैं, range होते हैं और इसको ही हम क्या होते हैं, co-domain होते हैं. इसको हम क्या होते हैं, co-domain, range क्या होंगे, range होंगे set of all second elements, second set के लिए पूरे के पूरे elements हैं, वो co-domain होते हैं, लेकिन range कौन से element होंगे, जो order pair के elements होंगे, यहां सभी के सभी जो elements हैं, वो range भी हैं और वो क्या है, domain भी हैं के पास, ठीक है, और यह image है, 4 is image of 1, 4 is image of 2, 4 is image of 3, वेकि भी image हैं इसी तरफ, 5 भी image हैं, तो यह थार ग्लेशन R1, इन अरो रप्रेसंटेशन, और ग्लेशन R2, रलेशन R2, इन अरो रप्रेसंटेशन, 1, 2, 3, 4, 5, 6, और यह आपके elements हैं, तो second relation है, 1 का 4 के साथ, 2 का 5 के साथ, और 3 का 6 के साथ, relation है, first set is called domain, और second set is range, range और code में, same है, range और code में जो है, same है, यहाँ पर भी, तो यह था second relation की, R2 की error representation, और फिर हमार पाज, error representation of third set, third set की error representation, A, B, 1, 2, 3, 4, 5, 6, तो यहाँ पाज, 1, 5 को, और, 2, 6, तो यहाँ पर domain, order pair के जो elements है, order pair को और फिर है, और 5 और 2, 6, order pair के जो element है, यहाँ पर जो domain है, domain क्या है, domain क्या हैंगी, इसकी domain रहेगी, 1 और 2, जबकि इसकी range, range क्या होंगी, रहेंगे इसकी, 5, 6, order pair की जो second element है, और ही होगी, जबकि कोड़ में क्या है, इसकी, कोड़ में, second set, पूर अजट कोड़ में होता है, और 4, 5, 6, यह आपका, कोड़ में है, और यहाँ पर देखते हैं, कि range is a subset of कोड़ में, range is a subset of कोड़ में, यह था आपके पास relation, यह था आपके पास relation, R3, और R4 भी जो है, आपके पास क्या है, R4, relation from the elements of set A to set B, that is, 1, 2, 3, 4, 5, 6, no relation between 10, कोई relation नहीं है, इसलिए, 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 क्या है, 5, इसलिए, 5, इसलिए, तो यह थी error representation, तो relation को भी तीन प्रिकों से represent किया जाता है, अब एक question और अराई होता है, क्या Cartesian product को भी error representation, या क्या Cartesian product भी अपने आपके relation होता है, यस, यह भी एक relation है, क्योंकि relation की subset of Cartesian product, तो Cartesian product is set, तो set is also be the subset of itself, इसलिए, यह भी क्या होता है, यह आपका relation हो सकता है, वह जा जाफ करीड़ कर दो